Shanti ka Raja channel के प्रिय दर्शकों, आप सभी को जय यीशु। आज हम साधारण काल के चौदहवें रविवार के मिस्सा के पाठों पर मनन चिंतन करेंगे। पहला पाठ जकरिया नबी के ग्रंथ से लिया गया है और वहाँ हम मसीह राजा के आगमन के विषय में सुनते हैं। दुनियाई राजाओं के जो चिन्ह हैं, रथ, युद्ध के अश्व, धनुष, जो कि उनके अधिकार के प्रतीक हैं, इनके विपरीत मसीह जो राजा हैं उनके राजत्व के चिन्ह हैं न्याय, विजय, विनम्रता और पृथ्वी के सीमांतों तक शांति। इस तरह से हम देखते हैं कि मसीह जो हमारे राजा हैं वो दुनियाई राजाओं एवं उनके अधिकारों से भिन्न है। दूसरा पाठ जो कि रोमियो के नाम संत पौलुस के पत्र अध्याय 8 से लिया गया है, इसमें हम देखते हैं कि जो आत्मा के द्वारा संचालित हैं वे प्रभु यीशु के समान जीवन जीते हैं। जिनमें ईश्वर का आत्मा निवास करता है वे शरीर की नहीं बल्कि आत्मा के अनुसार संचालित जीवन को जीते हैं। इस तरह से हम देखते हैं कि छिछली आध्यात्मिकता और गहरी आध्यात्मिकता के बीच अंतर को हमें बताया गया है। आगे चलकर सुसमाचार जो कि संत मत्ती के अनुसार रचित सुसमाचार के अध्याय 11 से लिया गया है, इसमें हम देखते हैं कि इस पाठ के पहले प्रभु यीशु उन्हें धिक्कारते हैं जिन्होंने ईश्वर के कार्यों को देखकर भी विश्वास नहीं किया। विशेष रूप से फरीसियों को, जो कि पढ़े लिखे थे, ज्ञानी थे, कुलीन थे और धर्म शिक्षक थे। ईसा के बाद सन 70 के आसपास पूरे यहूदिया में फरीसीवाद का बोलबाला था। धर्म साधारण लोगों के लिए बोझ बन गया था, कठिन बन गया था, क्योंकि धर्म का अर्थ केवल नियमों का पालन करना, संहिता का पालन करना मात्र रह गया था। लेकिन प्रभु यीशु आज के सुसमाचार में पिता ईश्वर को धन्यवाद देते हैं उन लोगों के लिए जिनकी आध्यात्मिकता नन्हे बालकों समान है। नन्हे बालकों समान अर्थात जो ईश्वर पर निर्भर रहते हैं। प्रभु यीशु पिता और पुत्र अर्थात अपने स्वर्गीय पिता और अपने बीच परस्पर संबंध का उदाहरण देते हैं और हमें बतलाते हैं कि एक भक्त का ईश्वर के साथ संबंध वैसा ही होना चाहिए जैसे पिता ईश्वर और प्रभु यीशु के बीच परस्पर संबंध है। यही एक नमूना है जिसके लिए हमें निरंतर प्रयासरत रहना है। आगे चलकर सुसमाचार के अंतिम भाग में हम देखते हैं कि प्रभु निमंत्रण देते हैं, थके हारे बोझ से दबे हुए लोगों मेरे पास आओ। गहरी आध्यात्मिकता, ईश अनुभूति के लिए निमंत्रण। प्रिय भाइयों और बहनों, हम अपना मन जांचें कि हमारी आध्यात्मिकता का चिन्ह क्या है। अधिकार वाली आध्यात्मिकता या बालक समान नम्रता वाली आध्यात्मिकता। बहुत बार हम भी शायद धार्मिकता के नाम पर धर्म आडंबरों के बोझ तले दबा हुआ महसूस करते होंगे। नियम, कायदे, कानून हमें ईश्वर की सच्ची अनुभूति व अनुभव से दूर ले जाते होंगे। प्रिय भाइयों बहनों, कलीसिया संस्कारों के माध्यम से, अभिषिक्त व्यक्तियों और लोकधर्मियों की सेवा के माध्यम से, पवित्र वचन के पठन और श्रवण के माध्यम से हमें ईश्वर के गहरे अनुभव की ओर अग्रसर करती है। ईश्वर का गहरा अनुभव ही हमें सच्चे आध्यात्मिकता के मार्ग पर ले चलता है, जो कि छिछली आध्यात्मिकता के विपरीत है। छिछली आध्यात्मिकता केवल दिखाने के लिए, नाम के लिए, बाहरी चिन्हों द्वारा प्रदर्शन है, लेकिन गहरी आध्यात्मिकता प्रभु का सच्चा और गहरा अनुभव है। तो आइए आज हम ईश्वर से प्रार्थना करें, पवित्र मिस्सा बलिदान में भाग लेने से हम प्रभु यीशु, पिता ईश्वर और पवित्र आत्मा का सच्चा, जीवंत और गहरा अनुभव पा सकें और वही अनुभव हम एक दूसरे के साथ आदान प्रदान कर सकें, बांट सकें, ताकि ईश्वर का सच्चा राज्य जो कि शांति प्रिय है, प्रेम प्रिय है, सेवाप्रद है, हम सभी के बीच में आए। आप सभी को धन्यवाद और ईश्वर अपने वचन के श्रवण और पठन से आपको आशीर्वाद प्रदान करे।